मुफ्ती साहब एक एक और सवाल ज़हन में आया और मेरे ख़्याल से ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल एक शख्स दूसरे शख्स के पास पैसे रखवाता है और जिसके पास वो पैसे रखवाता है वो घर में किसी को इन्फॉर्म नहीं करता और वो पैसे कहीं रखता है या वो पैसे घर में मौजूद है, ठीक है, और इन्फॉर्मेशन किसी को नहीं है और कहीं पे उस शख्स की हलाकत हो जाती है या वो इंतकाल कर जाता है और घर में किसी को पता नहीं है।
जी।
अब वो जो पहला शख्स है जिसने पैसे दिए हैं वो आके क्लेम करता है कि जी मैंने इस इंसान को इतने पैसे दिए थे और घर वाले कहते हैं कि जी हमें तो नहीं पता, तो फिर क्या सूरत हाल है?
देखें, सब से पहले हम इन मामलात में ये समझें कि अल्लाह और उसके रसूल ने हमारी हर रहनुमाई पहले से कर दी है।
सुभान अल्लाह,
कुरान मजीद ने हमारी बड़ी वाज़ेह रहनुमाई की है कि मामला छोटा हो या मामला बड़ा हो, फल यक तो बैनकुम कातिबुम बिल अद्ल, तुम आपस में मुआहिदा तहरीर करो। और अगर ख़ुद लिखना पढ़ना नहीं आता तो जो लिखने वाला कातिब है वो अदल और इंसाफ के साथ लिखे।
वाह,
यानी हमें किसी का लाख देना है, पचास हज़ार देना है, ये शर्म हम ना करें। हम लोग शर्माते रहते हैं, यार फैसल भाई यार क्या कहेंगे, यार मैंने उनसे तहरीर करवाई, हालांकि ऐसा नहीं है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है तुम इसको हल्का मत समझो। और हम लोग कुरान के खिलाफ जब जाते हैं, हमें एतमाद है जनाब क्या मसला है, कोई बात नहीं, तो भाई फैसल भाई पर एतमाद है। जैसे आपने कहा अगर उनके साथ कोई मामला हो जाता है बाद में क्या होगा, सारी ज़िंदगी फिर लड़ते रहते हैं। अब फैसल भाई तो चले गए, फैसल भाई यानी एनीबॉडी कोई भी, यानी वो तो अगले जहान के सफ़र पे चले गए, जाना तो सब ने भाई, तो वो वो जहां अल्लाह सलामत रखे, लेकिन हर बंदे के साथ मामला है।
बिल्कुल।
मेरे मैं कह रहा हूँ हम तो चले गए अगले जहान, लेकिन अब औलाद नहीं फंस गई, आप खुद फंस गए।
हाँ, औलाद फंस गई,
औलाद तो मजे मारेगी, वो तो कहेगी अब्बे ने वैसे पैसे रखे हुए हैं।
हाँ।
लेकिन इसमें यह है कि हर बंदा ये अपना मामूल कर ले। जैसे मैं अपना बता रहा हूँ कि मेरी एक डायरी है लेन देन की, मैंने उसमें हर छोटी बड़ी हर चीज़ लिखी हुई है।
ठीक है,
घर वालों को बताया है मैंने जो लेना है वो भी लिखा हुआ है, जो देना है मैंने वो भी लिखा हुआ है। इसी तरह आप अगर किसी के साथ लेन देन करते हैं तो आप तहरीर अपने पास लिखवाएं, स्टाम्प लिखवाएं, जैसे आजकल का एक है, दो गवाहों की या फिर गवाह बना लें कि यार इन गवाहों की मौजूदगी में मैंने इसको पैसे दिए।
ठीक है, हाँ, कॉन्ट्रैक्ट होता है, सही है,
और मैं यहाँ सुनने वालों से कहूँगा, कई ये बड़ा आपने आम क्वेश्चन किया है, ऐसे मेरे पास कई किस्म के इस तरह के मामलात आए हैं कि मरने वाला फौत हो गया और उसके पिछली जो देने वाले रकम के मामलात थे, देने वालों के पास कोई स्टाम्प वगैरह या कोई एविडेंस कानूनी नहीं था, तो आगे से मालूम है उनके बच्चों ने क्या जवाब दिया, वो कब्र के अंदर चले जाओ, कब्र पे चले जाओ, मांगो जाके उससे।
अल्लाह अकबर। सोचें ज़रा कि उनके बाप ने उनकी ज़िंदगी के, के लिए क्या किया, सारी ज़िंदगी गर्मी सर्दी में किस तरह से उनको पाला, और अब वो कब्र में किस कदर उससे हिसाब लिया जाएगा, और तुम्हें कोई परवाह ही नहीं है, तुम कहते हो जाओ उसे कब्र में मांगो। अगर आपसे कोई आकर कहता है कि भाई आपके वालिद ने हमारा ये हक देना है और आप समझते हैं कि वो शरीफ इंसान है और उसके साथ मामलात हो सकते हैं, तो खुदारा आप इसमें ये देखें कि आपके वालिद के अगले जान की ज़िंदगी आसान हो जाए। अब आप उसमें इस बास और तमीज़ में ना पड़ें, और अगर कोई धोखा करेगा तो इंदल्ला पकड़ा जाएगा।
ठीक है, ठीक, सही है। ये आई, आई थिंक ये बात क्लियर हो गई होगी।
पूरा साल इंतजार था मुझे इस रमजान में। तीस दिन, छह टीम्स, बारह कंटेस्टेंट्स और कैश का पहाड़। अब गेम वो होगा जिसे आपका नेम है, <laughs> जिसने जो करना था कर लिया। लाखों अवाम को देने का जिम्मा हमने है सर। शोर गूंजेगा हर गली, नुक्कड़ और दुकान। रमजान लीग बनेगी आपकी पहचान। नारा लगेगा तो पारा चढ़ेगा।
गेम शो ऐसे चलेगा रमजान लीग रोजाना शाम सात बजे सिर्फ BOL Entertainment पर।
BOL Entertainment के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।